हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन फेमिनिन आपके लिए आपके पार्टनर की करंट एनर्जी अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग देखिएगा। तो इस टाइम आपके हो सकता है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी या कार्मिक लोग कह सकते हैं, आप उन लोगों के बीच में फाइट हो रही है। कहीं ना कहीं उन्हें लेसन दिलवाए जा रहे हैं जो उन्होंने आपके साथ बिहेवियर किया या आपकी वैल्यू नहीं की, तो ये सब उनकी लाइफ में हो रहा है, जिनकी वजह से उन्हें कर्मा पे बैक करना पड़ रहा है, जो कर्मा रह गया था। पॉजिटिव अगर हैं आपके लिए भी सोच भी रहे थे, लेकिन कुछ कर्मा पे बैक करने के लिए उन्हें इस लाइन में या उनके साथ ये सब करवाया जा रहा है और थर्ड पार्टी को बिल्कुल रिमूव की तरफ ले जाया जा रहा है या कर्मा फेस करवाया जा रहा है आपके पार्टनर को, ताकि उन्हें आपकी वैल्यू हो, क्योंकि उन्होंने आपके साथ बहुत मिसबिहेव किया होगा, जिसकी वजह से आप डिटैच हुई या डिटैचमेंट इस टाइम फील भी कर रहे होंगे। आपके पार्टनर ने भी अपने आप को साइलेंट मोड पे रख दिया है, आइसोलेट करके रखा है। वो भी नहीं चाहते हैं किसी के साथ बात करना। वो भी ऑब्जर्वेशन में है कि मेरे साथ अचानक से ये क्या हो रहा है, मैं तो पॉजिटिव सोच रहा था, अचानक से मैं अपने डीएफ के साथ डिटैचमेंट या सबके साथ डिटैचमेंट क्यों हो रहा हूँ, क्यों मुझे फील हो रही है। तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा अपने आप को परेशान हैं। इस टाइम वो कर्मा फेस भी कर रहे हैं, साथ में लेसन भी मिल रहा है और अपने आप को आइसोलेशन में भी उन्होंने कन्वर्ट किया है कि पता नहीं क्या हो रहा है मेरी लाइफ में। तो ये सब जो भी है ये आपको एक चैनल मैसेज भी है और साथ में आपको डिवाइन ब्लेसिंग भी है, एंसेस्टर ब्लेसिंग भी है। तो कहीं ना कहीं आपके एंसेस्टर जो कि आपका सपोर्ट कर रहे हैं, हो सकता है आपके एंसेस्टर आपको ड्रीम में नज़र आए हों, आपको मोटिवेट करते हुए नज़र आए हों, आपको ब्लेसिंग देते हुए नज़र आए हों, आपको हर एक बात में समझाने के लिए या आपको एक डायरेक्शन देने के लिए आपका सपोर्ट करते हुए आपको नज़र आ रहे हों। और आपको ये भी बताया गया हो कि आपकी अभी तक किसी ने अगर कोई वैल्यू नहीं करता है तो आपको उन लोगों से दूर होकर अपने सेल्फ लव करना चाहिए। तो अब ये सेल्फ लव की तरफ आपको इंडिकेट किया जा रहा है, जो कि शायद हो सकता है आप अभी तक खुद से ज़्यादा प्रायोरिटी डीएम को देते थे, तो आपके एंसेस्टर आपको यही कह रहे हैं कि पहले खुद से प्यार करो। जब आप अपने आप की वैल्यू करेंगे तो आपके डीएम आपकी ही वैल्यू करेंगे, लेकिन आप ज़्यादा फोकस करने की वजह से आपने सारा जो भी ध्यान उनकी तरफ देते हो, अपना सेल्फ लव नहीं करते हो, इस वजह से आप हमेशा इसी प्रॉब्लम में फंस जाते हो। और, और सब कुछ जो भी आपको ट्रिगर करके चला जाता है वो सिर्फ और सिर्फ सेल्फ लव की कमी की वजह से आपके ऊपर हर कोई आपके ट्रिगर करता है। तो आपको भी कार्मिक से बचने के लिए अपने डिटैचमेंट किया जाएगा। ये एक जो डिवाइन आपको बोल रहे हैं, ये आपको एंसेस्टर आपको इंडिकेशन दे रहे हैं कि आपको अभी डिटैचमेंट आपको सबके साथ जो आपकी लाइफ में ब्लॉकेज बनेंगे उन सब के साथ आपको डिटैच कर दिया जाएगा। आप खुद से डीएम के साथ भी डिटैच फील करोगे, क्योंकि कहीं ना कहीं वो आपके सेल्फ लव में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं या आपका सारा ध्यान आप उनकी तरफ देते हैं। तो इस वजह से डिवाइन ने भी एंसेस्टर के द्वारा आपकी हेल्प के लिए, आपको मोटिवेट करने के लिए डिवाइन को आपके पास भेजा है।
जो कि आपकी सपोर्ट करेंगे। और थर्ड पार्टी और आपके डीएम के बीच में जो भी कार्मिक सिचुएशन होगी, उन दोनों के बीच में बिल्कुल उनको कर्मा फेस करने के लिए छोड़ दिया गया है। अभी एक लेसन का टाइम है, उनके बीच में फाइट्स हो रही हैं, उनके ब्रेकअप हो रहे हैं, उनको डिटैच किया जा रहा है आपस में और कर्मा फेस भी करवाया जा रहा है। अगर कोई रह भी गया हो तो उसके लिए उनको तैयार भी किया जा रहा है कि अब आपकी, आपको तैयार रहना चाहिए क्योंकि आपने कभी किसी की वैल्यू नहीं की। तो इसलिए उनको लेसन के तौर पे उनके साथ वो सब करवाया जाएगा जो अभी तक आपके साथ आपके डीएम ने किया था। इसलिए उनको ये सब एक जो डिवाइन करवा रहे हैं एंसेस्टर के द्वारा हेल्प आप लोगों की हो रही है ताकि और आपको डिटैच भी फील हो रही होगी तो डिटैच इसलिए फील आपको करवा दिया गया है कि ताकि आप अपना सेल्फ लव करें जब तक वो अपना कर्मा फेस करते हैं। अगर आप अपने ऊपर फोकस करेंगे, अपने बारे में सोचेंगे, अपने लिए ही सोचेंगे और अपने पर्पस की तरफ़ बढ़ेंगे या ग्रोथ में आपका माइंड डाइवर्ट कर दिया जाएगा तो ये सब डिवाइन की ब्लेसिंग है जो कि आपको सेपरेट करके आपके पार्टनर से उनके ऊपर लेसन और उनका कर्मा फेस करा के यूनियन की तरफ़ लेके जाने का जो डिवाइन एक गेम है या डिवाइन प्लान है, वो इस अकॉर्डिंग चलेगा और आपके सिस्टर आपको ब्लेसिंग देते हुए नज़र आ रहे होंगे। तो बहुत बड़ा ये एक चैनल मैसेज भी है और जिनके हो सकता है ड्रीम में आपके एंसेस्टर आपको ब्लेसिंग, सपोर्ट, मोटिवेशन और न्यू डायरेक्शन देते हुए आपको आपकी सेल्फ लव की वर्थ बताने के लिए आपके ड्रीम में आए हैं तो उनको बहुत ग्रेटिट्यूड पे कीजिएगा, डिवाइन को भी ग्रेटिट्यूड पे कीजिएगा और एक लेसन भी सीखिएगा कि हमारा कहीं ना कहीं हमारी ही गलतियों से हमारे पार्टनर अगर कुछ करते हैं या हमारे हमारे ट्रिगर करते हैं तो वो कहीं ना कहीं कर्मा पे बैक भी है और साथ में हम सेल्फ लव की कमी है जो हमारे अंदर, जो अभी तक हम खुद की वैल्यू नहीं कर पाए तो दूसरे वाला हमारे क्यों वैल्यू करेगा। तो खुद से जुड़िए, खुद से सेल्फ लव कीजिए, खुद को जानिए, खुद को लोगों से बचाइए ताकि आप अपने ऊपर वर्क करेंगे तो सब आपका रिस्पेक्ट करेंगे। तो सबसे बड़ी गलती हमारी है जो हम सारा फोकस उनके तरफ़ करते हैं, पर तो फिर वो वही एनर्जी आपकी थर्ड पार्टी को देखकर उनको प्रायोरिटी देते हैं, क्योंकि उनके लिए कर्मा बहुत बड़ी चीज़ बन जाती है, क्योंकि उनका काम है कर्मा से डील करना। आपका आपका काम है आपका हील करना। अगर कोई इशू आता है, ट्रिगर आता है तो उसको हील करना। तो इसीलिए उनका काम को जब वो बढ़ावा देते हैं तो वो जब आप उनको फोकस करते हैं या प्रायोरिटी देते हैं तो वो प्रायोरिटी वो कर्मा को दे देते हैं, क्योंकि वो अपने काम को प्रायोरिटी दे रहे हैं, ना कि वो थर्ड पार्टी को दे रहे हैं। तो पहले आप ये चीज़ समझिए, ठीक है। तो दोनों वे में आपको ही सेल्फ लव करना है, तो फिर क्यों हम उनके कर्मा उनको करने से रोकें, उनको पे बैक करने दीजिए जब तक आप अपने ऊपर इन वर्क कीजिए, अपने आप को सेल्फ लव में लेके आइए। तो ये बहुत बड़ा चैनल मैसेज भी है और आपके पार्टनर भी अभी साइलेंट वे में, आप भी डिटैच फील कर सकते हैं, साइलेंट मोड पे हैं, आप आइसोलेशन किया हुआ है और थर्ड पार्टी के साथ उनके क्राइसिस चल रहे हैं, फाइट चल रही है, हो सकता है फैमिली मेम्बर हो, फ्रेंड सर्कल हो, कोई भी हो थर्ड पार्टी, तो अभी उन्हें सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है, लेसन मिल रहे हैं और उनके साथ उनको कर्मा पे बैक करना पड़ रहा है। तो अभी आपके लिए पॉजिटिव है, लेकिन डिटैचमेंट आप दोनों फील कर सकते हैं। तो इस टाइम की ये करंट एनर्जी भी है और डिवाइन मैसेज भी है। तो तो आप अपने ऊपर फोकस कीजिए और प्रायोरिटी अपने आप को ही दीजिए ताकि आपकी वैल्यू हो सके और आप अपना इनर वर्क की तरफ बढ़ सकें। तो अभी तक की यही अपडेट, जैसी कोई न्यू अपडेट मिलेगी मैं फिर।